Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे Fentin Capsule के बारे में, तो जिसके अंदर मेन सॉल्ट कंपोजिशन होता है Fenticonazole. तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं और जानेंगे उसके यूज़ के बारे में, उसका डोज क्या होता है, साइड इफेक्ट, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशंस और जानेंगे कि Fentin Capsule का सही उपयोग आप किस तरह से कर सकते हैं। तो expert lecture by Amar sir, Assistant Professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवा उसमें यूज़ होती है, उनके dose, side effect, warning, contraindications एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स आप एक्सेस कर सकते हैं PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास Android फ़ोन है तो Android app डाउनलोड करें, iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करके भी हमें सपोर्ट करें, लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो अब जानते हैं Fentin Capsule के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटी फंगल मेडिकेशंस कहते हैं, और ये जो फूग जो डेवलप होती है उसके ग्रोथ को कम करके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है और अलग अलग फंगल इन्फेक्शंस को ट्रीट करती है। इसके अंदर जो सॉल्ट कंपोजिशन है वो है Fenticonazole की, जो एक एंटी फंगल मेडिकेशन है, और ये मैन्युफैक्चर करते हैं सन फार्मा। तो और डिटेल जानते हैं अब ये मेडिकेशन के कि Fenticonazole एक्चुअल में क्या है। तो ये एक imidazole derivative anti fungal medication है कि जो स्पेशली अपनी लोकल एक्शन देता है, और ख़ासकर वो वुल्वो वजाइनल कैंडिडाइसिस के ट्रीटमेंट में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और ये अलग अलग माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जैसे कि यहाँ पे आप एक फूग देख रहे हैं डायग्राम के अंदर, ये वाली, तो उसका नाम है मैलेसिया फुरफुर, और सेकंड जो नीचे देख रहे हैं सेकंड डायग्राम में वो है कैंडिडा अल्बिकेंस। तो ये दोनों फूग से होने वाले जो फंगल इन्फेक्शंस होते हैं उसको ये Fenticonazole जो है वो ट्रीट करता है। तो अब उसके लेबल की स्टडी करें तो Fenticonazole जो है वो उसका सॉल्ट कंपोजिशन है और 600 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में ये अवेलेबल, ये वजाइनल टैबलेट्स रहती है, और फेंटिन जो है उसका ब्रांड नेम है और इसके मैन्युफैक्चर है सन फार्मा। अब पैकिंग के अंदर सिर्फ एक ही कैप्सूल रहती है because ये सिंगल डोज थेरापी के लिए यूज़ किया जाता है। यहाँ पे आप देखो कि सिर्फ और सिर्फ सेंटर में ये एक जो है वो कैप्सूल आप यहाँ पे देख सकते हैं, बाकी यहाँ पे कैप्सूल्स जो है वो नहीं होते, सिर्फ और सिर्फ एक कैप्सूल जो है वो पैकिंग के अंदर होता है because ये सिंगल डोज थेरापी के लिए यूज़ किया जाता है। अब उसके लेबल की डिटेल स्टडी करें तो लेबल में खास यहाँ पे लिखा है कि फॉर इंट्रावजाइनल यूज़, ये आपको खास ध्यान रखना है। इसको वजाइनल टैबलेट के तौर पे as well as vaginal capsule के तौर पे ही आपको यूज़ करना है, ओरल यूज़ को नहीं खानी है, ये खास ध्यान रखना है। फिर ये एक सॉफ्ट जिलेटिन वजाइनल कैप्सूल है कि जो वजाइनल कैविटी के अंदर ही इंसर्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। फिर Fenticonazole उसके अंदर प्रेजेंट है 600 मिलीग्राम के अंदर, साथ में टिटेनियम डाइऑक्साइड उसके अंदर प्रेजेंट है कि जो कलर यूज़ किया गया है जो कैप्सूल के सेल बनाने में, एज वेल एज जो प्रिजर्वेटिव जो होता है कैप्सूल सेल के अंदर वो इथाइल हाइड्रोक्सी बेंजोइट सोडियम होता है एंड सोडियम प्रोपाइल पैराबेन। फिर और स्टोरेज जो है वो 25 या फिर उससे ज़्यादा टेम्परेचर पे स्टोर जो है वो नहीं करते। और यहाँ पे लिखा है सन फार्मा कि जो मेन उसके मैन्युफैक्चरर्स भी हम कह सकते हैं या फिर जो मार्केटिंग करते हैं उसका। तो और यहाँ पे आप देख सकते हैं डिटेल में उसका कंपोजिशन जो है वो उसके बैक कवर पे भी डिटेल में दिया होता है कि Fenticonazole नाइट्रेट जो है वो उसके अंदर जो है वो प्रेजेंट है 600 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ के अंदर। और ये सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल जो है वो कही जाती है कि जो सिर्फ और सिर्फ वजाइनल यूज़ के लिए आप उपयोग में लेते हैं। तो उसके यूज़ हम देख लें कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशन में Fentin vaginal capsule use की जाती है। तो एक तो जब आपको यीस्ट इन्फेक्शन होता है, फंगल इन्फेक्शन होता है, Vaginal infection जो हम कहते हैं, vaginal redness, itching, discharge, leucorrhoea और वजाइनल स्वेलिंग, तो ये सभी मेडिकल कंडीशन में Fentin Vaginal Capsule जो है वो यूज़ किया जाता है। उसके डोज की हम बात करें तो सिंगल डोज थेरेपी रहती है। ये जो 600 मिलीग्राम की जो कैप्सूल है वो रात में आप आपकी वजाइनल कैविटी के अंदर रखते हैं और सिर्फ और सिर्फ सिंगल डोज थेरेपी रहती है। मैकेनिज्म की बात करें तो ये स्पेशली क्या करता है, ये फंगल की जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसके डेवलपमेंट के ऊपर जो है वो असर करते हैं। तीन अलग अलग तरीके से ये काम करते हैं कि समझो कि कैंडिडा अल्बिकैंस है तो उनके अंदर जो प्रोटीएज जो एंजाइम होता है या फिर प्रोटीएज एसिड का जो सिक्रेशन होता है उसको इनहिबिट करके अपना काम करता है। फिर ये साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन की, ये जो सेल मेम्ब्रेन की जो मैंने बात की कि ये पूरा सेल मेम्ब्रेन जो होता है फूक का उसको डेवलप नहीं होने देते, उसको डैमेज कर देता है। और तीसरा और साइटोक्रोम ऑक्सीडेसिस एंड पेरोक्सी डाइसिस जो होते हैं उनको ब्लॉक करके अपनी एक्शन देता है कि जिससे ये फंगल सेल है वो डेवलप नहीं हो पाता और उसकी ग्रोथ कम हो जाती है और इस तरह से आपका फंगल इन्फेक्शन ये मेडिकेशन लेने के बाद ठीक होता है। अब बात करें उसके प्रेगनेंसी के दौरान यूज़ की, तो प्रेगनेंसी के दौरान उसको यूज़ करना जो है वो अनसेफ है, because ये जो है वो कॉन्ट्राइंडिकेशंस की लिस्ट में है कि प्रेगनेंसी में सेफ नहीं की जाती। तो प्रेगनेंसी में आप उसको यूज़ ना करें, बट उसके सेफ अल्टरनेटिव्स आप यूज़ कर सकते कि जैसे कि क्लोट्राइमाजोल वजाइनल जो टैबलेट्स या फिर कैप्सूल्स आते हैं, या फिर आप हिमालय वीजेल भी यूज़ कर सकते हैं कि जो एक सेफ ऑप्शन बनते हैं प्रेगनेंसी के दौरान, पर फेंटिन को आप स्पेशली प्रेगनेंसी में यूज़ ना करें। उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, जैसे कि वजाइनल बर्निंग सेंसेशन आपको हो सकते हैं इसको इंसर्ट करने के बाद, फिर एप्लीकेशन साइट पे रिएक्शंस होना, बर्निंग मतलब कि थोड़ा जलन जैसा होना, इरिटेशन जैसा होना, कुछ लोगों को उचिंग, रेडनेस या फिर स्किन इरिटेशन जैसे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। बट ये सभी केस में नहीं होता, सिर्फ किसी लोगों को आ, कुछ ही लोगों को होता है, सभी को ये साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते, तो ये खास ध्यान रखें आप। बट अगर आपको कुछ भी ऐसे रिएक्शंस होते हैं तो तुरंत उसको लेना बंद कर दे और फ्यूचर में भी आप उसको यूज़ ना करें फिर से। अब उसके वार्निंग्स की हम बात करें, कॉन्ट्राइंडिकेशंस की, तो कौन सी कंडीशन में आपको Fentin vaginal capsule use नहीं करने हैं। तो अगर तीन सिम्टम आपके अंदर है, पहला सिम्टम है एब्डोमिनल पेन भी है, प्लस फीवर है सौ डिग्री से ज़्यादा, और तीसरा वजाइनल डिस्चार्ज आ रहा है विथ फाउल स्मेलिंग, तो ये तीनों कॉम्बिनेशन में है। ये खास समझिए कि आपको दर्द भी हो रहा है, साथ में बुखार भी है और डिस्चार्ज भी आ रहा है, तो ऐसी कंडीशन में यूज़ ना करें। बट समझो कि नॉर्मल सिर्फ वजाइनल डिस्चार्ज है तो उस वक्त यूज़ होती है, बट साथ में फीवर भी है और एब्डोमिनल पेन है तो यूज़ ना करें, because उस वक्त जांच करानी ज़रूरी है कि वो शायद दूसरे टाइप के जो Vaginal infections जो होते हैं कि जो बैक्टीरिया के कारण होते हैं या फिर जो पीआईडी की जो हम कंडीशन कहते हैं वो भी हो सकता है, जिसको पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिसीज कहते हैं। तो ये खास आप ध्यान रखें। हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। मेडिसिन कोर्स को एक्सेस करें PHARMAROCKS के ऐप ऊपर, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर हमें nine zero one six three one two zero two zero पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो मेडिसिन कोर्स को एक्सेस करने के लिए हमें ज़रूर से व्हाट्सएप करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर nine zero one six three one two zero two zero हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। Good luck and all the best.